हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि कर्नाटक में हुए hijab केस इतना बड़ा क्यों है, साथ ही जानेंगे इसके पीछे की पूरी घटनाक्रम, इसके दौरान कोर्ट में हुई याचिका के बारे में, और वीडियो के एंड में जानेंगे वर्ल्ड में मुस्लिम लड़कियों की taype's ऑफ वॉन्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें और हमको अपने विचार कमेंट में ज़रूर शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आखिर क्या है hijab कहानी? कर्नाटक के उडुपी से शुरू हुआ ये मामला और अभी तक कंदपुरा और भद्रावती तक पहुंच गया है। उडुपी के एक कॉलेज में hijab पहनी एक मुस्कान नामक लड़की को कुछ छात्र जय श्री राम की नारा देते हुए कमेंट मारने पर लड़की ने Alla Hu Akbar का नारा देने लगी और तभी उन छात्रों ने उसे घेर लिया और दंगा की परिस्थिति उपजी और तभी कॉलेज के कुछ स्टाफ आकर उस मामले को सुलझाने लगे, पर बाद में ये घटना सांप्रदायिक दंगा का रूप ले लिया। आखिर क्यों हो रही है दंगा? कुछ दक्षिणपंथी संगठनों ने hijab पर ऐतराज जताते हुए कहा, अगर एक संप्रदाय को अपनी संस्कृति के हिसाब से hijab पहने कॉलेज में आने की अनुमति है तो दूसरी संप्रदाय को भी भगवा वस्त्र पहन के कॉलेज में आनी चाहिए और उन्हें कोई नहीं रोक सकता। कॉलेज के कुछ शिक्षाविद और विभिन्न प्रांत के लोगों का मानना यह है कि किसी को भी शिक्षा की माहौल को खराब करने का कोई भी मौका नहीं देनी चाहिए। हम इन चीज़ों को इजाज़त नहीं दे सकते। दूसरी तरफ लड़कियां कह रही हैं कि अभी तक उनको इस बात से रोका नहीं गया और अचानक से उनकी संस्कृति के विरुद्ध वो इस चीज़ को कैसे मान ले, तो उसे लेकर हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल किया गया है। इस घटना में rajnaitik sambandh. अगले साल कर्नाटक में विधानसभा निर्वाचन होने वाला है। शासक और विरोधी एक दूसरे की कमी की आड़ में कीचड़ फेंकने की फिराक में है। ऐसे में ये सांप्रदायिक दंगा एक बड़ी स्रोत हो सकती है। तो मामले में क्या होगा निर्णायक रूप, वो देखना अभी बाकी है। तो दोस्तों, जिस hijab को लेकर इतना बड़ा दंगा हो रहा है, आइए जानते हैं पूरे विश्व में मुस्लिम संप्रदाय की लड़कियों की पहनावट और hijab, नकाब आदि के बारे में।
विभिन्न प्रकार के सर को ढकने वाली चुनरियाँ मुस्लिम लड़कियाँ व्यवहार करती हैं, जो उनका पारंपरिक और धर्म संस्कृति विश्वास को बनाए रखता है। hijab, निकाब और बुरखा आदि पहनावा वो पहनते हैं। उनके धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से एन एक्ट ऑफ मॉडेस्टी और धार्मिक अभ्यास, इस्लाम के प्रति उनके धार्मिक विश्वास और व्यक्तिगत जीवन शैली इन हिजाबों की तरीकों को भी भिन्न करता है। सबसे पहले आता है hijab. ये एक ऐसा पहनावा है जो साधारण मुस्लिम लड़कियां यूज़ करती हैं। इसमें वो अपनी सर से लेकर गले तक की एरिया को ढकती है, जिसमें मुंह खुला रहता है। इसके कपड़े का क्वालिटी और डिज़ाइन एकदम उनके पर्सनल चॉइस के हिसाब से होती है। इसको मेनली सेंट्रल एशिया की मुस्लिम लड़कियां पहनती है। ये पहनावट बॉडी के सारे हिस्से के साथ सर को ढकता है। इसमें एक नेट का दुपट्टा होता है जो मुंह को ढकने में काम आता है। इसको पाकिस्तान, अफगानिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान आदि के लोग इस्तेमाल करते हैं। निकाब ये साधारणतः काले रंग के होते हैं और दो प्रकार के होते हैं। फुल निकाब कॉमनली गल्फ कंट्री में पहना जाता है और ये कवर करता है सर और मुंह को और इसमें आंखों के लिए एक खाली जगह रहता है। और दूसरा है हाफ निकाब, इसमें आंखें और फोरहेड को खुला छोड़ा जाता है। इसको साउथ एशिया और नॉर्थ अफ्रीका के लोग इस्तेमाल करते हैं। फिर आता है अल अमीरा। ये दो भाग में आता है। सर को ढकने के लिए एक कैप जैसा होता है और उसके ऊपर एक दूसरा भाग होता है। इसको साउथ ईस्ट की महिलाएं यूज करती हैं। इसमें फेस कवर नहीं होता। शैला ये एक लंबी चतुर्भुजी स्कार्फ के तरह होता है। ये काफ़ी सिमिलर होता है hijab के साथ। इसमें भी मुंह को ढका नहीं जाता। गल्फ लड़कियां इसे ज़्यादातर इस्तेमाल करती हैं। खीमर इसमें मुंह के लिए पहले से ही एक कट रहता है और ये सर, गर्दन और कंधे को एक राउंड के फॉर्म में ढकता है। ये इजिप्ट के अंदर ज़्यादा पॉपुलर है। फिर आता है चादर। ये एक शॉल की तरह होती है। इसमें सर से लेकर पूरी बॉडी को ढका जाता है। इसमें कोई स्टिचेस नहीं होती। तो दोस्तों, ये थी hijab को लेकर पूरी जानकारी। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रान।